कहते हैं कि जब आफत हाथ धोकर किसी के पीछे पड़ जाए तो उसको बर्बाद करके ही मानता है। एक ये भी कहावत है कि जब मुश्किलें सामने आती हैं तो एक साथ कई आ जाती हैं, जिसे एक व्यक्ति के लिए संभाल पाना कठिन हो जाता है। ये दोनों ही बातें पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan पर ठीक-ठीक लागू होते हैं। Imran Khan की जर्नी कुछ साल पहले तक काफी शानदार थी, लेकिन एक साथ काफी परेशानियों ने उन्हें मानो जकड़ लिया और अब वो जेल में वक्त गुजार रहे हैं। हालांकि जेल में भी उनकी मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। दरअसल अब उन पर और उनकी तीसरी बीवी बुशरा बीबी पर बेहद संगीन और सनसनीखेज आरोप लगे हैं। एक अनाथ बच्चों के वेलफेयर सेंटर की सुपरिटेंडेंट रह चुकी एक महिला ने Imran Khan और उनकी पत्नी बुशरा बीबी पर सेक्स रैकेट चलाने का आरोप लगाया है। एक प्रतिष्ठित न्यूज चैनल ने पाकिस्तानी मीडिया के हवाले से अपनी रिपोर्ट में बताया है कि कशाना वेलफेयर हाउस की पूर्व सुपरिटेंडेंट असाफा लतीफ ने दावा किया है कि जब Imran Khan देश के प्रधानमंत्री थे तब अनाथ बच्चियों को उनके घर पर भेजा जाता था और वहां उन बच्चियों का यौन शोषण किया जाता था। इतना ही नहीं, लवारिस बच्चियों को डराया धमकाया जाता था कि वो अपना मुंह न खोल दें। लतीफ का दावा है कि कई लवारिस बच्चियां आज भी लापता हैं। Imran Khan के पीएम कार्यकाल में कई लड़कियों की हत्या की जा चुकी है। उन्होंने ये भी बताया कि यह सब कुछ Imran Khan की तीसरी बीवी बुशरा बीबी यानी पिंकी पिरनी के इशारे पर होता था। रिपोर्ट में और भी कई तमाम बड़े खुलासे किए गए हैं जो आपका दिल दहला देगी। रिपोर्ट्स के अनुसार पाकिस्तानी अनाथ बच्चियों के साथ जानवरों से भी बदतर सलूक किया जाता है। कई लड़कियों के प्राइवेट पार्ट तक को इस कदर जख्मी कर दिया जाता था कि उनकी सर्जरी करानी पड़ती थी। अफाशा ने Imran Khan और उनकी बीवी बुशरा बीबी के साथ अजमल चीमा का भी जिक्र किया है और कहा है कि चीमा ने दो लवारिस लड़कियों का यौन शोषण कराने के बाद पागल करार देकर पागल खाने में शिफ्ट करा दिया था। बता दें कि ये सारी अनाथ लड़कियां कशाना वेलफेयर हाउस से लाई जाती थीं। इसकी स्थापना साल 1970 में पाकिस्तान के पंजाब स्थित सरगोधा शहर में की गई थी, जहां लवारिस अनाथ और गरीब बच्चियों को रखा जाता है। अफाशा लतीफ ने दावा किया है कि दशकों से वहां की लड़कियों के साथ घिनौने काम होते रहे हैं। इन लड़कियों का शोषण करने वालों में Imran Khan के कई करीबी लोग भी लिप्त हैं। इस पूरे मामले का भंडाफोड़ करते हुए अफाशा लतीफ ने एक पत्र भी लिखा है जो काफी वायरल हो रहा है। अफाशा का कहना है कि उन्होंने अपनी नौकरी और अपनी जान को दांव पर लगाकर Imran Khan की काली करतूतों की पोल खोली है, क्योंकि यह सब उनसे नहीं देखा गया। इस खबर पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें South Block Digital पर। नमस्कार।